कि शिच्चा का अधिकारखन दो जार्णों में लागव हुआ जिसमें सरकार ये दावा कर रही है कि हम बच्चों को कुछ सिच्चा और अच्छ दवस्ताय देंगे जिस जैसे स्कूल बॉंडरी खेल का सामान तीस बच्चों पाथ एक टीचर लेकिन ऐसा कुछ बुंदिल खंचे लरितपुर के ग्राम पंचाई सिंगापुर के विध्यारे में देखने को नहीं मिला जहां पर अब इसे के साथ 163 बच्चे पढ़ते हैं लेकिन यहां पर केवल तीन अध्यापक हैं जिसमें एक परधान आध्यापक दो टीचर आप बड़े हों के पढ़के क्या करोगी हैं आप किया चाहते हो जाहते हो तूब अध्यापक ओर चाहिए ज़्याब ठीक से पढ़ाई होगी आभी ठीक से नहीं होती ना आपके स्कूर पढ़ाई होती है क्यों नहीं होती है यहां पर में इंचाज प्रधानत धापकूं यहां पर 167 का स्टाप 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 है चार लोगों का जिसमें एक यह स्थाइड यूटी लगी है लड़के लड़कें को लेटरिंग बाद हुम अलग लगें हैं सब के ल महाबरसों के इतिहास संब्लेद इक सब्सक्राइब लिए उसमें 163 बच्चों में तीन स्टाप कैसे पढ़ाते हैं आप क्लास असार इस तरह है कि चार और पाँच की कमबाइंट लगा लेते हैं दूए की कमबाइंट लग जाती है तीन, एक एक अलग लग जाती है तीन, क क्या दिक्कत आदिया पुश्चाएं अलग अलग संचालित होना तो कम सब पांच अध्यापक्तों चाहिए चाहिए जो जाएगी और शिच्छन अच्छी तरह चलेगी तो मैंने यह वीडियो इसने बनाया कि सिंगापर के बद्ध्यालाय में 33 वर्चों पर एक टीचर है मैं वीडियो देखने वारे भाईयों से अपिल करता हूं कि आप इस स्कूल में टीचरों की नियत्ति के लिए हमारी मदद करें जिसके लिए आप हमारे BSA को फोन करके दवाव उनका फोन नमबर है 49350041001 पर कोल करके दवाव बनाये मैं संकरलाल बंदिल खमचेद लेनितपुर से इंडिया अनहाट के लिए